Hello everyone, welcome to my YouTube channel. साल 2024 का केमिस्ट्री का nobel prize अनाउंस हो चुका है। अमेरिका के डेविड बेकर और ब्रिटेन के डेमिस हसाबिस और जॉन जंपर, इनको सभी को कंबाइंडली ये नोबेल पुरस्कार केमिस्ट्री की फील्ड में दिया गया है। तो यहाँ पर इनकी जो दो अलग-अलग खोज थी जिसने कि प्रोटीन के बारे में जो पहेली है उसको सुलझाने में काफी हद तक यहाँ पर मदद की है और जिसी वजह से इनको नोबेल पुरस्कार दिया गया है। अमेरिका के डेविड बेकर को कंप्यूटेशनल प्रोटीन डिजाइन के लिए, जबकि ब्रिटेन के डेमिस हसाबिस और जॉन जंपर को प्रोटीन स्ट्रक्चर के लिए ये नोबेल पुरस्कार दिया गया है। तो यहां पर जो लंदन के गूगल डीप माइंड्स के डेमिस हसाबिस और जॉन जंपर ने प्रोटीन के आकार का पता लगाने के लिए एक एआई मॉडल बनाया और इसमें प्रोटीन के बारे में नई समझ को विकसित करने में काफी मदद मिली और वैक्सीन और दवाइयां बनाने का भी रास्ता यहां से खुलेगा। तो एक बहुत ही बड़ी खोज है। यहां पर Royal Swedish Academy of Science के जो महासचिव हैं हेंस एलिग्रेन, उनके मुताबिक यूनिवर्सिटी ऑफ वॉशिंगटन के प्रोफेसर डेविड बेकर की जो खोज है उसमें यह भी बताया गया है कि जिंदगी की शुरुआत जिस स्पर्म या अंडे से होती है उसमें भी प्रोटीन की भूमिका बहुत अहम होती है। तो यहां पर ये जो नोबेल पुरस्कार दिया गया है केमिस्ट्री की फील्ड में, उसमें दो अलग-अलग खोज है। बेसिकली यहां पर जो है वो प्रोटीन के बारे में, जो प्रोटीन स्ट्रक्चर है उसके बारे में, साथ ही यहां पर जो प्रोटीन के आकार का पता लगाने के लिए जो एआई मॉडल बनाया गया है उनके बारे में जो ये कंबाइंड research है उसको नोबेल पुरस्कार दिया गया है। तो हम ये कह सकते हैं कि जो ये अलग-अलग खोज हुई है उससे प्रोटीन के बारे में कई सारी जो पहेलियां हैं, गुत्थियां हैं, उनको सुलझाने में मदद मिलेगी। तो एक बहुत ही ये, अ, अच्छी research है जो कि आने वाले समय में काफी हेल्प करेगी। कई सारी नई-नई इनोवेशंस इस research की मदद से निकल कर आएगी। तो आप इसके बारे में क्या कहते हैं, अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you for watching this video.